दो एक्ट्रेसेस आपस में कभी दोस्त नहीं हो सकती। बॉलीवुड इंडस्ट्री में इस कहावत को कई सारी एक्ट्रेसेस ने सिद्ध किया है और इसी लिस्ट में नाम शामिल है Preity Zinta और priyanka chopra का। नो डाउट कि priyanka chopra ने फिल्म इंडस्ट्री में अपना करियर Preity Zinta के साथ ही शुरू किया film Hero the love story of a spy से, लेकिन इसके बाद इन एक्ट्रेसेस में बहुत खींचतान रही। अगर प्रियंका ने Preity Zinta की फिल्में छीनी तो इधर Preity Zinta ने priyanka chopra को होम ब्रेकर तक कह दिया। तो आज के इस BIGGEST Fight में हम Preity Zinta और priyanka chopra की उसी फेमस fight के बारे में बात करेंगे। Preity Zinta ने फिल्म इंडस्ट्री में डेब्यू किया shahrukh khan के साथ फिल्म Dil Se से। वहीं priyanka chopra जब इंडस्ट्री में आई तो वो अपने साथ अपना टैग लेकर आई कि ये तो ब्यूटी क्वीन है। जाहिर सी बात है, Preity Zinta जिस वक्त अपने करियर के टॉप पर थी, वहीं प्रोड्यूसर्स सेम टाइम पर priyanka chopra पर भी नजर गड़ाए हुए थे और प्रियंका को अपनी फिल्म में कास्ट करना चाहते थे। इसी दौरान इन दोनों ही एक्ट्रेस की टक्कर हुई आमने सामने film Hero the love story of a spy से। सनी देओल इस फिल्म में लीड एक्टर थे और प्रीति और प्रियंका ने इस फिल्म में सेकंड लीड्स का रोल निभाया था। वैसे तो Preity Zinta को priyanka chopra से जरा भी इनसिक्योरिटी नहीं थी, क्योंकि जब तक priyanka chopra ने इंडस्ट्री में अपने कदम रखे थे तब तक Preity Zinta बहुत कुछ हासिल कर चुकी थी। करण जौहर, shahrukh khan और यशराज फिल्म्स जैसे बड़े लोगों से प्रीति की अच्छी खासी दोस्ती थी और उनकी फिल्में भी हिट होती थी। वो अच्छी खासी फैन फॉलोइंग एंजॉय कर रही थी। वहीं priyanka chopra दो हीरोइन वाली फिल्में ज्यादा कर रही थी। इसी दौरान Preity Zinta ने की फिल्म कोई मिल गया और ये फिल्म भी सुपर हिट रही। लेकिन जब कोई मिल गया फिल्म के सीक्वल की बात हुई तो मेकर्स ने सीक्वल में Preity Zinta को कास्ट नहीं किया, बल्कि इस बार Preity Zinta को रिप्लेस कर दिया priyanka chopra ने। जबकि Preity Zinta उस वक्त इंडस्ट्री में एक्टिव थी, बावजूद उसके ऋतिक रोशन के साथ Preity Zinta को नहीं कास्ट किया गया, priyanka chopra को कास्ट किया गया। प्रीति को पहली बार झटका प्रियंका ने तब दिया था और इसके बाद कई झटके दिए। इसी दौरान priyanka chopra ने एक फिल्म साइन की। सलमान खान और गोविंदा के साथ उन्होंने मैं और मिसेस खन्ना नाम की फिल्म साइन कर दी थी, लेकिन इस फिल्म को priyanka chopra ने बीच में ही छोड़ दिया क्योंकि सेम टाइम पर priyanka chopra को करण जौहर ने दोस्ताना फिल्म ऑफर कर दी। कहा जाता है कि इस दोस्ताना फिल्म में पहले करण जौहर Preity Zinta को कास्ट कर रहे थे क्योंकि priyanka chopra मैं और मिसेस खन्ना में बिजी थी, लेकिन प्रीति को ये फिल्म मिल रही है ये जानने के बाद प्रियंका ने सलमान और गोविंदा को धोखा दिया और दोस्ताना फिल्म कर ली, जहां पर वो अकेली एक्ट्रेस थी। वहीं Preity Zinta को मैं और मिसेस खन्ना करनी पड़ी, जो कि एक मल्टी स्टार कास्ट वाली फिल्म थी। और सबसे बड़ी बात, करण जौहर Preity Zinta के बेस्ट फ्रेंड थे। Kal Ho Naa Ho जैसी फिल्म Preity Zinta करण जौहर के साथ कर चुकी थी। उसी करण जौहर को priyanka chopra ने खुद को कास्ट करने के लिए कन्विंस कर लिया था। और हम सब जानते हैं कि दोस्ताना के बाद priyanka chopra का करियर किस तरह से टेक ऑफ हुआ। वो सिर्फ और सिर्फ बड़े स्टार्स के साथ काम कर रही थी, shahrukh जैसे एक्टर के साथ उन्हें काम मिल रहा था।
करण के ग्रुप में वो आ चुकी थी, यानी कि जिस ग्रुप को बॉलीवुड इंडस्ट्री का एलीट ग्रुप कहते हैं, उस ग्रुप का हिस्सा priyanka chopra बन चुकी थी। अब shahrukh की फिल्म होती तो उसमें प्रियंका कैमियो करती, करण की फिल्म होती तो उसमें भी प्रियंका के लिए कुछ ना कुछ होता। ऐसा पहले Preity Zinta के साथ था, अब वही सब कुछ priyanka chopra के साथ हो रहा था। इसी दौरान 2010 के आसपास Preity Zinta ने अपने करियर में एक बहुत ही टफ टाइम देखा। उनका relationship बुरे दौर से गुजरा, उन्हें relationship में धोखा मिला और जो Preity Zinta शादी करके घर बसाने की सोच रही थी, उन्हें फिर से फिल्म इंडस्ट्री में काम करने की जरूरत पड़ी। लेकिन इस बीच हुआ ऐसा था कि Preity Zinta ने थोड़ा गैप ले लिया था फिल्मों से, अब वापस उन्हें कमबैक करना था। तो हिसाब से इस कमबैक में Preity Zinta को करण जौहर और shahrukh khan को हेल्प करनी थी, लेकिन Preity Zinta को ऐसी हेल्प नहीं मिली। तब Preity Zinta को मिला सपोर्ट सलमान खान का। प्रीति ने इश्क इन पेरिस फिल्म की और उसमें सलमान ने बिना पैसे लिए एक गाना भी किया। वहीं बात करें shahrukh khan की तो वो भी उस टाइम फिल्म बना रहे थे, रावण फिल्म बना रहे थे, उसमें करीना कपूर लीड एक्ट्रेस थी और उसमें भी एक केमियो था। चाहते तो shahrukh वो कैमियो Preity Zinta को ऑफर कर सकते थे, लेकिन shahrukh khan ने ऐसा नहीं किया। उन्होंने वो केमियो भी priyanka chopra को दिया, जिस प्रियंका के पास ऑलरेडी बहुत सारी फिल्में थी और वो अच्छा खासा काम कर रही थी। इधर Preity Zinta को काम की जरूरत थी। और इसी बीच एक टाइम ऐसा आया कि priyanka chopra और shahrukh के अफेयर्स की रूमर्स उड़ने लगी और कहा जाने लगा कि कैसे shahrukh प्रियंका का करियर बनाने में लग गए हैं और कैसे गौरी खान तक ये बातें पहुंच चुकी है और priyanka chopra पर होम ब्रेकर का टैग लग गया था। सेम टाइम पर Preity Zinta अपनी फिल्म इश्क इन पेरिस को खुद ही प्रमोट कर रही थी, तो एक मीडिया इंटरेक्शन के दौरान प्रियंका के बारे में Preity Zinta से जब पूछा गया तो Preity Zinta ने अपनी पूरी भड़ास प्रियंका पर निकाली और प्रियंका का नाम लिए बिना उन्हें ये तक कह दिया कि ये बहुत ही मतलबी औरतें होती है, ये घर तोड़ू औरतें होती है। Preity Zinta ने कहा, जो औरतें बसा बसाया घर तोड़ती है, मेरी ओपिनियन उनके बारे में बहुत कम है, बहुत छोटी है। ये स्टार्स के पीछे भागने वाली एक्ट्रेसेस से मैं नफरत करती हूँ। ये वो लड़कियां हैं जो एक्टर्स को सीडी की तरह इस्तेमाल करती है टॉप तक पहुंचने के लिए। प्रीति ने इस पूरी बात में priyanka chopra का नाम भी नहीं लिया, लेकिन सबको समझ आ गया कि Preity Zinta किसके बारे में बात कर रही है। और Preity Zinta के स्टेटमेंट ने तब काफी सुर्खियां बटोरी थी, क्योंकि Preity Zinta shahrukh और गौरी को पर्सनली जानती है, उनकी बहुत अच्छी दोस्त है, गौरी के फ्रेंड सर्कल का भी हिस्सा है। ऐसे में गौरी के फ्रेंड सर्कल से प्रियंका के सवाल पर कोई ऐसी बात करता है तो साफ समझ आता है कि Preity Zinta किसके बारे में बात कर रही है। हालांकि इसके बाद तो Preity Zinta खुद भी बॉलीवुड इंडस्ट्री में एक्टिव नहीं रही, उनकी इश्क इन पेरिस फिल्म चली नहीं और धीरे-धीरे प्रीति ने अपने आप को फिल्मों से दूर कर लिया।
वहीं बात करें priyanka chopra की, तो इस shahrukh वाले इंसिडेंट के बाद प्रियंका की भी स्थिति नहीं रही कि वो बॉलीवुड में काम करे, क्योंकि गौरी खान ने बड़े प्रोड्यूसर्स को इंस्ट्रक्ट कर दिया था कि प्रियंका को काम नहीं दे और shahrukh को स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शन दे दिया था कि वो प्रियंका के साथ फिल्में साइन ना करे। ऐसे में प्रियंका का करियर भी ऑलमोस्ट ओवर हो चुका था। इसीलिए जो प्रियंका सिर्फ और सिर्फ एक्टिंग के लिए बनी थी, वो अचानक से रातों रात यूएस चली जाती है म्यूजिक सीखने। वक्त के साथ Preity Zinta और priyanka chopra में फिर से दोस्ती हुई। सोशल मीडिया पर ये दोनों एक दूसरे को कमेंट्स करती रहती है और एक दूसरे पर प्यार बरसाती रहती है।